भगवान की भक्ति, बहुत से लोग ठाकुर जी हाथ में ले लिए, तिलक मंदन लगा लिया, गोमुखी गले में डाल ली, माला ले ली, अब चले जा रहे। चले तो जा रहे पर कचौड़ी पे ध्यान है, आह क्या गजब की कचौड़ी बन रही, दो ठैया डकार लेते आनंद आ जाता। ठटरी के भरे नक कटा है, तो ये शर्म ना आई अपने मतलब ना है माला घिस रहो। कई लोग तो सीताराम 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 समोसा ले आए, अरे दो ठैया धर दो माला करके खेबी, सीताराम सीताराम, जब तक दूसरे ने लाए सो खा ले, नक कट, एक तो दे छोड़ दे, माला करके समोसा खा। हम उन महापुरुषों को निवेदन कर रहे हैं जो दोनों एक साथ करना चाहते हैं, राम भी और काम भी। जहां राम तह काम नहीं, जहां काम नहीं राम। तुलसी कबहु न रही सके रति रजनी एक ठाम। और ये बात हमने इसलिए बताई है, खाना बुरा नहीं है, पहले भोजन कर लो खूब दबाकर, ताकि बाद में जब माला करें तो भोजन की याद ही न आए। हम कहते पहले भूखे भजन ना होए गोपाला, जा धरी तुम्हारी कंठी माला। हाँ, हमारा तो सूत्र ही अलग है। हमारे राम जी हैं ही हैं उल्टे। हम एक बार केदारनाथ गए थे, केदारनाथ दर्शन कर तो पहले की बात ना बता, अभी सीधी डायरेक्ट बताएं नहीं तो समय लगे। केदारनाथ दर्शन करवे गए, बढ़िया सुबह से तो भूखे रहे कि भगवान भोले बाबा के दर्शन होने, और जैसे ही नजदीक पहुंचे सो कचौड़ी बना तलाब है। हमारे भीतर से केदारेश्वर महादेव बोले बेटा खा के आओ, भीतर से बोले। तो जो साथ में दो तीन चेला थे, हमने कहा यार कचौड़ी ले आओ कचौड़ी। अरे बोले अब दर्शन कर लो फिर खाइयो, अभिषेक कर लो, दिन भर भूखे रहे, अब नजदीक आ गए तो भोजन। हम कही हमारे शंकर जी कह रहे बिना खाए नो एंट्री, झंझट ही खत्म। हाँ भाई हम तो अभिषेक करें, कचौड़ी में चित्त धरो रहा है, बढ़िया बढ़िया तलत देख लो, पहले खा लो बाद में अभिषेक होगा, देखा जाएगा बाद की बात। तो ये हमारा सिद्धांत, शायद किसी के मत में ना हो सिद्धांत, हमारे मत में ऐसा है, हमारी छोटी सी मति अनुसार कि पहले खूब भोजन पालो, अगर भोजन ज्यादा भूख लगती है, फिर माला इतनी रगड़ो कि भोजन पचाने के लिए चलना ना पड़े, माला में ही भोजन पच जाए और जिंदगी आनंद में गुजर जावे। हाँ, इतना भजन करो फिर। लेकिन कहना सरल है, करना बड़ा कठिन है। बातें कह देना तो बड़ा सरल है, हम आप इतने आलसी हैं कि बड़े भारी।